तो आज हम लग जिस टोपिक पर बात करने बाले है वो है Call of Duty Mobile का जो होमपेज पर इतना छोटा बड़ा पोस्टर लगा हुआ है किसका कौन सा काम है और इसका पूरा जान करी आज मैं आप लोगों को दूंगा इधर इस्टोर इधर से मैं समझाने के कोसिस करो इस्टोर पे ओके करके आप इधर बेंडल खरीद सकते हो कुछ भी अगर गेंग में खरीदना चाहते हो तो इस्टोर में ओके करो इधर से आप सब कुछ खरीद सकते हो इधर क्रेट सा गया इधर बेंडल सा गया कुछ भी बे जाए तो इधर पे करके खरीदना पड़ता है इधर फिरी में मिलता है वो नीचे के तरब जो क्रेडिट सॉप ओफर्स लिखा हुआ है इधर आप गेम खेल के जो सी कोईन मिलता है उसी से यह सब खरीद सकते हो यह सब सभी फिरी में मिलता है चलो मैं इसे वेक कर देता हूं उसके बाद जो उपर में लिखा हुआ पोस्टाड है लिमिट टाइम ओफर्स इधर आप OK करके अपना आया हुआ सबी ओफर्स को देख सकते हो इधर नए-नया ओफर्स चेंज होता रहता है इसमें आप OK करके नए-नया ओफर्स देख सकते हो चलो मैं इसे भी देख कर देथ आओ उसका उपर जो लिखा हो अ रहा है इवेंट्स एक पोस्टर में आप ओके कर के है देली का आया हूँआ जो collect offer है इधा डेली option है चाल नमर पर इधा डोली option पर okay करके इधा डेली offers आता हो दा रहता है यह खेल कि आप collect कर सकते यह खेल के collect करना पड़ता है यह लेने के लिए खेलना पड़ेगा दोस्त चलो मुझे इसे भी बैक कर देता हूं सबसे उपर कोने की तरफ इसमें आप ओके करके इधर आपका लेवेल चेक कर सकते हो कितना लेवेल हुआ है जैसे जैसे लेवेल आप करोगे वह इसे वह फर्स खुलते जाएगा इधर ओके करके अपना नाम चेच कर सकते हो और पोस्टर मिलता जाएगा आप जैसे जैसे खेलते जाओगे और साफ़ोस्टर मिलता जाएगा इधर नए-अनय पोस्टर और आप देख सकते हो कितना मैं आप जीते हो और कितना मैं च हा रहे हो चलो मैं इसे भी देख कर देता हूँ इधर question mark में ok करके आप call of duty से जुन कर कोई भी सवाल हो तो इधर put सकते हो कोई की problem आ जाए तो इधर ये question mark काम में आती है उसका पास में जो message का आइगन दिख रहे हो उसमें आप ok करके game में आया हुआ message and xp card किसने कितने xp card भेजा ओच चेक कर सकते हो चलो मैं इसे भी बेख कर देता हूँ उसका पास में जो ये वाला आइकन है इसमें आप ok करके आपका friend को invite भेज सकते हो अपना facebook friend को जोड सकते हो अपना facebook friend को xp card भी भेज सकते हो इधर से ही वो सब कुछ होता है xp card send करने वाला जो option आता है game में सब कुछ इधर से होता है इधर आना बस इधर send xp card में ok करना बस send हो जाएगा इधर से देखो send successfully चलो मैं इधर से इधर को भी back कर देता हूँ उसके बाद जो इधर setting का icon दिख रहा है इस सबसे बड़ा important चीज़ है game का इधर से आप game का कोई भी settings change कर सकते हो इधर बहुँच कुछ setting मिल जाएगा इधर setting में ok करके इधर basic and audio, graphics, sensitivity इमें settings भी back कर देता हूँ setting का पास में जो c coin है इसके बाद में तो पहले बता दिया video start होने से पहले बता दिया इस c coin से आप बहुत कुछ खरिद सकते हो वो इस store option में जाके इस सब खेल के c coin जमा होती है इसी से आप खरिद सकते हो बहुत कुछ side में जो battle pass का option देख रहा है इधर आप ok करके आया हुआ नया सीजन का battle pass टेलर देख सकते हो battle pass खरिद सकते हो battle pass से जूर कर कोई भी अगर question हो सब कुछ इधर से ही मिलता है battle pass से जूरी कोई भी अगर सवाल है तो comment पे लिख देना मैं इधर से वीडियो बना दूँगा battle pass से जूरी सबी वीडियो में इधर से बना दूँगा मैं चलो इसे भी बैक कर देता हूँ battle pass का नीचे जो rank match लिखा हुआ पोस्टर आ रहा है इसमें आप rank match खेल सकते हो इसमें ok करके इसके अंदर जाओ go पे क्लिक करो इधर आ गया rank match इसे खेल के अपना match का जो rank है उसे बढ़ा सकते हो नीचे जो लिखा हुआ आ रहा है multiplayer battle royale यह सब भी बंद रहेगा पहले rank match खुला रहेगा rank match 10 बाड़ा खेल लेना उसके बाद दोनों option खुल जाएगा इधर rank match के नीचे जो multiplayer option आ रहा है जिसको हम लोग PUBG में TDM कहते है Call of Duty में इसे multiplayer game कहते है इसमें आप 4 player into 4 player match खेल सकते हो जो TDM जैसा खेला जाता है इसमें खेलते है सब कुछ इसमें बैक कर देता हो उसका नीचे जो battle royale option आ रहा है इसमें आप OK करके classic match खेल सकते हो जो बड़ा match होता है वो इदर से खेल सकते हो जो नया game को download करता है सब कुछ इही सवाल पूछता है को enemy क्यों कैसे चेंज करता है गांस को कैसे चेंज करता है बैक्स कैसे चेंज करता है तो इसके लिए आपको तीन तरी के मिलेगा कौन सा एनेमी चेंज करना है सामने का एनेमी चेंज करना है या माल्टिप्लियार एनेमी चेंज करना है यह हो गया माल्टिप्लियार एनेमी इसको चेंज करना है और एक हो गया बैटल रोयल एनेमी तीनों तीन तरीके से चेंज होता है यह बैटल रोयल एनेमी हो गया जिसको change करना है उसका नीचे load out में जाओ जैसे मेरे को home page का enemy change करना है तो इसके लिए मैं जाओंगा इधर नीचे के तरब load out में इसमें मैं okay करता हूँ होमपेज का जितना भी कुछ चेंज करना है इधर से मिल जाएगा इधर गन्ट चेंज करना है गन्ट में क्लिक करो कि बहुत कुछ गयन है इधर बहुत तरह का गयन है कुछ भी गन्ट स्लेट करो कि सेलेक्ट करके बस इधर ओके कर दो सेलेक्ट हो जाएगा एनिमी चेंज करना है एनिमी के ऊपर क्लिक करो इधर से एनिमी चेंज हो जाएगा मैं इसे बेक कर देता हूँ उसके बाद टीडियम का एनिमी चेंज करना है टीडियम में ओके करो मल्टिप्लियर में ओके करो उसके बाद इधर आओ, उसका नीचे लिखा हुआ आएगा लॉड आउट, इसमें OK करो इधर से TDM का एनिमी चेंज हो जाएगा इधर सभी option इधर है, इसमें क्लिक करके गन से एनिमी है कुछ भी अगर चेंज करना है, तो इधर से चेंज कर सकते हो उसके बाद जो नीचे बैटल रोयल लिखा हुआ आ रहा है, इसमें आप लोग OK करके क्लासिक मेच का एनिमी चेंज कर सकते हो जो नीचे लिखा हुआ है, लोड आउट, सेम वो सब का जैसा, सेम ही इधर भी process है, नीचे लिखा हुआ लोड आउट है इसमें OK करके आप लोग क्लासिक मेच का एनिमी चेंज कर सकते हो, देख लो इधर सभी कुछ है, जैसे TDM का चेंज किया है, वो इसे इधर भी चेंज कर लेना, मैं इसे भी बेक कर देता हूँ Friends को कैसे invite भेजना है, कैसे जोरना है गेम के साथ खेलने के लिए जिस गेम आप खेलना चाते हो, उसमें पहले OK करो, जैसे कि ranchett match हो गया, multi player हो गया, battle royal हो गया, जिस भी match को खेलना चाते हो, उसमें OK करो जैसे मैं ये माल्टि प्लेयर मेच ओपेन करा उसका पास में जो बाजू में लिखा हुआ आ रहा है इनभाइट उसमें ओके करो आपका जितना भी फेस्बुक फ्रेंड है इधर सभी आ जाएगा इधर साइड में जो प्लास का आइकन दिख रहा है उसमें ओके करके आप उसे इनभाइट भेज सकते हो खेलने के लिए अगर बैटल रोयल खेलना है तो बैटल रोयल में ओके करो मतलब कि Classic Match में कोई Invite भेजना है साइड में लिखा हुआ Invite में OK करो जैसे TDM में भेजा सेम प्रोसेस इसमें भी काम करता है Plus Icon में OK करो साइड में Plus Icon है उसमें OK करो Invite भेजो अगर वो Accept करता है तो इधर Plus में जो इधर जान करी था मैंने आप लोगों को बता दिया अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना